ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अक्सर मुझसे पूछते हैं के भाई 20,000 से नीचे-नीचे कोई अच्छा Android फॉन बताओ Assalamualikum everyone, this is Mohamed Vakas Arshad from TechCray's YouTube channel आज के इस वीडियो में हम Redmi की एक नई डिवाइस के बारे में बात करेंगे ये है Redmi A3X, और भाई Redmi A3M ने कुछी दिन पहले अन्बॉक्स किया था आप इसको उसी फोन का एक अलग वेरियंट कह सकती है लेकिन स्प्लेसिफिकेशन के अंदर काफे डिफरेंसेज हैं वो भी आपको इसी वीडियो में बताऊँगा, इसके लुक कैसी है वो भी इसी वीडियो पे बताऊँगा, इस फोन की प्राइस काफी अग्रेसिव रखी गई है भाई यह वाईल फोन आपको 19,000 रुपए के प्राइस टैग के अंदर मिल जाएगा और रेड्मी का जो मार्किट के अंदर ट्रस्ट है और एक बिल्ड कॉलिटी का स्टैंडर्ड है उसलिए आज से इस प्राइस के अंदर आपको एक डिवाइस मिल रही है तो अपने आप में एक बड़ी बात हो सकती है लेकिन जल्दी से इसको अंबॉक्स करके इसकी फर्स्ट लुक देख लेती है आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्स्क्राइब लाजमी से कर लीजेगा और रेडी कर रहा है तो बेल आइगन लाजमी से प्रेस कीजेगा और भाई ये सेटप के अंदर थोड़ी सी बेहनत कर रहे हैं इसके बारे में भी अपने रिव्यूज कॉमेंट सेक्शन में दीजिएगा ओके जी तो ये है रेड्मी A3X का बॉक्स और भाई बॉक्स पर फ्रांट साइड पर मेन हाइलाइट मेंशन की गई है जो कि है 90Hz के रिफ्रेश्टेट वाला डिस्प्ले मजीद बॉक्स पर राइट साइड पर और लेफ्ट साइड पर कुछ बेसिक स्पेसिकेशन भी मेंशन की गई है जिनको आगे चलके इस वीडियो में डिटेल में डिसकस करती है लेकिन अब भी क्विकली इसको अनबॉक्स करके फस्ट लोग फोन की देख लेती है बॉक्स में सबसे उपर मिल जाती है बाइट डिवाइस और फोन को मैं एक दफाँ ओन करके साइड पर रख देता हूँ इतनी देर में हम बाकी box accessories को देख लेती हैं और यहाँ पर भी काफी सारी specifications को mention किया गया है आगे चलके सारी चीज़ें आपको detail में बताता हूँ मजीद box में एक 10 watt का charger मिल जाता है एक type C charging cable है और इसके साथ user manual और warranty card type के कुछ documents मिल जाती है यही चीज़ें box के अंदर इनको side पे करके phone की तरफ आती है ओके जी तो यह है इस mobile phone का design और first look में Redmi A3 की तरह ही यह design लगता है उसी तरह यहाँ पर आपको round camera module मिल जाता है बड़े size का और यहाँ पर back side पे glass stick finish दी गई है shiny glass की finish है जिसकी मदल से आपको phone की build quality ज़रा अच्छी देखने को मिलेगी mobile phone के अंदर physical overview की बात करें तो right side पे आपको power button के अंदर ही fingerprint sensor मिल जाता है उपर volume keys मिल जाती है fingerprint की speed मुझे ठीक ठाग लगी कोई missing मुझे देखने को नहीं मिली पर यहां पर sample आपके सामने है उपर की side पे आपको एक headphone jack मिल जाता है और एक speaker grill दी गई है और left side पे मिल जाती है SIM traces के अंदर आप 2 SIM cards और एक memory card at the same time लगा पाएंगी तो यह काफी अच्छी बात है क्योंकि इसके अंदर आपको storage expand करने का option obviously मिलना चाहिए इस mobile phone के अंदर आपक नीचे की side पे एक type C charging code मिल जाती है और साथ एक microphone मिल जाता है बागी भाई no doubt design देखने में खूबसूरत है और जब आप इस phone को hold करेंगे first look में इसको देखेंगे जैसा कि मैंने A3 की वीडियो में बताया था कहीं से भी ये mobile phone इतना cheap price वाला phone नहीं लगता खास तोर पर design वाले segment के अंदर और मुझे ये design बहाँ पर भी बहुत अच्छा लगा था और खास तोर पर यहां पर ये white color के अंदर इस mobile phone का design काफी ज्यादा premium लग रहा है और कहीं से भी मैं ये नहीं कह सकता प्राइस को देखके कि इसकी प्राइस 19,000 रुपी है डिस्प्ले की बात करें तो इस phone में 6.71 इंचीज का LCD डिस्प्ले लगाया गया है ये डिस्प्ले नॉच के साथ आता है लेकिन इसमें 90 Hz का refresh rate भी दिया गया है जो कि अपने आप में एक बड़ी चीज है इस प्राइस रेंज के अंदर और आपको definitely काफी smooth scrolling मिल जाएगी as compared to 60 Hz लेकिन आप 60 Hz पर switch भी कर सकती है और आपको battery बचानी है तो बाकि overall display मुझे ठीक ठाग लगा brightness भी इस प्राइस रेंज के हवाले से ठीक है और आपको day to day usage के अंदर कोई major problems नहीं आएंगी इसमें 3 GB की RAM है, 64 GB की storage है और Unisog का T603 chipset लगाया गया है इस specifications भाई खास तोर पर RAM ROM के लिहाज से आपको कैसे लगी मुझे comment section में लाज़मी से बताइएगा हाँ, इसके अंदर आपको expandable storage का option भी मिलता है तो John Sir GB हम कह सकते हैं कि acceptableize price के अंदर लेकिन 128 GB हो जाती तो बहुत ज्यादा बेतर हो सकता था बागी camera department की बात करें तो back side पे 8 megapixel का main camera sensor मिल जाता है और साथ एक decorative lens लगाया गया है जिसको आप depth sensor consider कर सकती है और front side पे भाई आपको 5 megapixel का selfie shooter मिल जाता है अगर picture quality की बात करें तो यहाँ पे आप कुछ random photos देख सकती है जो के मैंने इसी phone के अंदर यहाँ studio environment के अंदर capture की है आपको results कैसे लगे यह भी मुझे comment section में लाजमी से बताईएगा पाकी वाई इस phone के अंदर 5000 mAh की battery लगाई गई है और 7-10 watt का charger आपको मिल जाता है अब यह complete package आपको 19,000 रुपे की price के अंदर मिलता है इसमें मजीद एक green color आता है एक black color है और एक यह white color है जो के मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया और मुझे यह white color honestly अच्छा लगा Harris में यह 90 Hz का refresh rate एक अच्छा option है उसके 7-7-22 मुबाइल फोन के अंदर यह fingerprint sensor दिया गया है face unlock का feature दिया गया है एक कोछीजी है जिसकी वज़ा से आप इस device को consider कर सकती है हाँ आप इस device को recommend कर सकती है अपने elders को या फिर आपको अपने लिए को secondary device चाहिए तो आप इसको खरीच सकती है बहुत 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 शुक्री आपके वक्त का जजा कर ला